बच्चों, आज हम जिस विषय पे चर्चा करने जा रहे हैं ये है खनिज एवं शैल। खनिज और शैल ये दोनों ही शब्द आपके लिए नए नहीं हैं। खनिज क्या है? जो खनन के माध्यम से, माइनिंग के माध्यम से जो चीज़ें पाई जाती है उसे हम खनिज कहते हैं। ये बहुत ही सरल सा शब्द है। पूरी हमारी जो पृथ्वी है, ये पृथ्वी कई प्रकार के खनिजों से बनी है। इसमें हम कई खनिज तत्व जैसे सोडियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, सिलिका है, एल्यूमिनियम है, ये सभी खनिज तत्व पृथ्वी के निर्माण में सहायक है और इसलिए इन खनिजों का अध्ययन हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है। पृथ्वी में पाए जाने वाले जो विभिन्न खनिज है, ये खनिज हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है और इसके उपयोग के साथ हम अपने जीवन पद्धति का निरंतर विकास कर रहे हैं। ये विकास हम कैसे करते हैं? देखिए, प्रारंभ में मानव, जिसको हम आदि मानव कह सकते हैं, ये प्रस्तर यानी पत्थरों का उपयोग करता था। उससे उसने अग्नि जलाई, विभिन्न प्रकार के औजार बनाए, तो यह हमारा प्रस्तर युग कहलाया। प्रस्तर के बाद धीरे-धीरे तांबे की खोज हुई और विभिन्न प्रकार की जो औजार है या वस्तु है ये तांबे से बनी, इसको ताम्र युग कहा गया। इसके बाद कांस्य युग आया, कांसे से कई चीज़ें बनती रही और अब हम वर्तमान में देखते हैं तो वर्तमान को हम लौह युग कहते हैं, क्योंकि लोहा ये एक महत्वपूर्ण खनिज है और हमारे जीवन का एक आधार हम इसे कह सकते हैं। ये आधार क्यों है? क्योंकि लोहा की छोटी से छोटी चीज़ें, हमारी दिनचर्या छोटी से छोटी चीज़ों से प्रारंभ होती है और ये लोहे से बनती है और बड़ी से बड़ी चीज़ें ये लोहे से तैयार की जाती है। तो आज का युग लौह युग है। इसके साथ ही केवल लोहे जैसा खनिज की बात हम नहीं कर रहे हैं, बल्कि कई प्रकार के जो ऊर्जा खनिज हमारे सामने में है, कोयला है, पेट्रोलियम है, इन खनिजों ने हमें विकास की दौड़ में बहुत आगे पहुंचा दिया है। इसी आधार पर मानव जीवन अपनी उन्नति कर रहा है और इसलिए खनिज का अध्ययन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। बच्चों, ये खनिज की विशेषताएं क्या होती है या इसके गुणधर्म क्या है खनिजों के, आइए हम इसके बारे में आपको बताएं। तो सबसे पहला जो गुण होता है, कोई भी जो खनिज होता है यह क्रिस्टल या रवेदार रूप में होता है। इसका क्रिस्टल चाहे वो घन के आकार का हो, प्रिज्म के आकार का हो या षटकोण में हो, अष्टभुज में हो, किसी भी प्रकार के क्रिस्टल जो पाए जाते हैं यह किसी खनिज की विशेषता होती है। दूसरी जो विशेषता होती है इसे हम कहते हैं विदलन। सापेक्षित रूप से जो समतल सतह बनने की जो निश्चित मात्रा होती है और उसमें उसी सतह में टूटने की जो प्रवृत्ति खनिज में पाई जाती है, इसे खनिजों का विदलन कहते हैं। तीसरी जो बात होती है ये है विभंजन। खनिजों के विभंजन में जो आर्थिक व्यवस्था होती है, आंतरिक व्यवस्था, ये काफ़ी जटिल होती है और यह जो खनिज है यह कभी-कभी अनियमित रूप से, यानी एक जैसा नहीं, कैसा भी ये टूटता चला जाता है, तो इसे खनिजों का विभंजन कहते हैं। चौथा जो होता है, खनिजों में चमक होती है। ये चमक कभी-कभी खनिज रंगहीन होते हैं, लेकिन इस रंगहीन खनिजों में भी चमक बनी रहती है, एक अलग सी चमक दिखाई देती है। ये जो चमक होती है ये मेटालिक टाइप की चमक होती है या रेशम टाइप की चमक होती है या फिर ये ग्लासी होती है। तो ऐसी कई चमक के प्रकार जो होते हैं ये प्रत्येक खनिज में देखने को मिलते हैं। फिर अगला जो है, खनिजों में कुछ न कुछ रंग होता है, जो उसकी संरचना होती है, इस संरचना से उसका रंग निर्धारित होता है। कभी-कभी खनिजों में कुछ अशुद्धियाँ भी पाई जाती है, उन अशुद्धियों को साफ करके खनिज को स्वच्छ किया जाता है, तो उन अशुद्धियों के कारण भी उनका रंग जो होता है वह कुछ अलग होता है। तो ये जो खनिजों के रंग होते हैं, प्रत्येक खनिज एक भिन्न रंग का पाया जाता है। जैसे मेलालाइट का खनिज है या एजुराइट का खनिज है या फिर कैल्शियपायराइट का खनिज है, ये सभी खनिज विभिन्न रंगों में होते हैं। इसके अलावा प्रत्येक खनिज में कुछ धारियाँ दिखाई देती है और ये जो धारियाँ होती है ये कभी-कभी कई खनिजों में उसी रंग की धारियाँ होती है। आपने खनिजों को देखा होगा, उसको यदि आप देखेंगे तो इसमें बारीक-बारीक धारियाँ दिखाई देती है। ये उसी रंग की होती है और कई बार ये दूसरे रंग की धारियाँ वाले खनिज भी होते हैं। तो ये इसके अलावा प्रत्येक खनिज में पारदर्शिता की स्थिति पाई जाती है, यद्यपि पारदर्शिता भिन्न-भिन्न होती है। जैसे यदि खनिज में प्रकाश की किरणें आर पार दिखाई दे रही है तो जिसमें वस्तु बड़ी आसानी से इस पार से उस पार देखी जाती है तो उसे पारदर्शी कहते हैं। पारदर्शिता का दूसरा रूप जो होता है उसे हम कहते हैं पारभासी। पारभासी क्या है? जिसमें प्रकाश की किरणें आर पार जाती तो है लेकिन हमें वस्तु बहुत स्पष्ट दिखाई नहीं देती, क्योंकि ये जो किरणें हैं ये विसरित होती है और उसके विसरण से उस पार की वस्तु जो है वह स्पष्ट नहीं दिखाई देती, तो इसे पारभासी कहते हैं। और तीसरा जो होता है ये अपारदर्शी होता है। ऐसा खनिज जिसमें आर पार किरणें नहीं दिखाई जा दिखाई देती प्रकाश की और उसके कारण कोई वस्तु उसके आर पार की दिखाई नहीं देती, तो उसे हम अपारदर्शी कहते हैं। फिर अगली जो विशेषता या गुणधर्म हम खनिजों की संरचना को लेते हैं। संरचना क्या है? कोई भी खनिज महीन संरचना का हो सकता है या मध्यम संरचना का हो सकता है। कभी-कभी वह खुरदुरा होता है, कभी-कभी वह चिकना या पिसा हुआ होता है, कभी-कभी वह अपसारी प्रकार की संरचना वाला होता है और कभी-कभी ये संरचना विकिरणकारी यानी उसमें से आ, ऐसे रेज निकलती है, चारों तरफ दिखलाई देती, तो विकिरणकारी संरचना वाला भी खनिज होता है।
इसके अलावा खनिज में कठोरता होती है। ये कठोरता क्या है? सापेक्षित जो प्रतिरोध का चिन्हित होना, यह खनिज की कठोरता कहलाती है। खनिज के, कोई खनिज सामान्य रूप से कठोर होता है, वो आसानी से नहीं टूटता। और जो अगला जो खनिज का गुणधर्म है, इसे हम कह सकते हैं आपेक्षित भार। आपेक्षित भार क्या है? किसी वस्तु के भार के बराबर आयतन वाला जो पानी होता है, भार के बराबर का जो आयतन होता है, आयतन के पानी के भार का अनुपात हम इसे खनिज का सापेक्षित भार कहते हैं। तो बच्चों, ये खनिज के कुछ गुण, कुछ धर्म होते हैं और इसी आधार पर हम खनिजों की पहचान करते हैं। ये जो खनिज होते हैं, ये खनिज जैव पदार्थ से या अजैव पदार्थ से या फिर कोई विशिष्ट रासायनिक संगठन होता है उसके साथ, या फिर इसका अपना कोई संगठन होता है, कोई छोटे-छोटे कण होते हैं, इन कणों को मिल करके या इन कणों के सम्मिश्रण से कभी-कभी कोई शैल होती है और इसकी रचना से खनिज का निर्माण होता है। तो ये खनिज एक संगठित पदार्थ है और इस पदार्थ में जैव अजैव तत्व, विशिष्ट रासायनिक तत्व आदि आदि का समावेश होता है। ये जो खनिज है ये कभी-कभी एक ही तत्व से निर्मित होते हैं, तो इन्हें एक तत्व निर्मित खनिज कहते हैं। जैसे हीरा या कार्बन, ये एक तत्व से बना हुआ है। कभी-कभी खनिजों के निर्माण में दो तत्व, दो फैक्टर जो होते हैं ये सम्मिलित होते हैं, जिससे जैसे लोहा और लोहे व सल्फर से बना हुआ जो पाइराइट्स होते हैं, ये दो तत्वों से, लोहे और सल्फर से मिलकर के पाइराइट्स खनिज का निर्माण होता है। तो ये दो तत्वों से निर्मित खनिज होते हैं। तो ये जो खनिज के विभिन्न स्वरूप है, ये विभिन्न तत्व है, ये हम इसको आज तक जान रहे बच्चों। अभी तक जितने भी खनिज की खोज हुई है, लगभग 2000 से भी अधिक खनिजों की खोज हो चुकी है और ये खोज अभी से नहीं है। जैसे मैंने उल्लेखित किया था कि प्रस्तर युग है, ताम्र युग है, कांस्य युग है, उसके बाद लौह युग है और आज के युग को हम क्या कहते हैं? यंत्र युग कहते हैं। विभिन्न प्रकार के यंत्र बनाए गए हैं और उन यंत्रों से नवीन नवीन खनिज की खोज भी की जा रही है और नए नए उपकरण बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा खनिज की सभ्यता भी हम आज कह सकते हैं, क्योंकि खनिज ने हमें आधुनिकता प्रदान की है, नवीन जगत में हमें ले गए हैं, तो यह हमारी खनिज सभ्यता है, क्योंकि लोहे से ही पूरी सभ्यता विकसित हुई है। बड़ी बड़ी मशीनें बनी हैं, लोहे की रेलगाड़ियाँ बनी हैं। इन रेलगाड़ियों में बहुत अधिक मात्रा में पदार्थ को ढोया जा रहा है, उसके वजन से अधिक मात्रा का वजन ढोया जा रहा है। तो ये क्या है? ये खनिज सभ्यता का स्वरूप है। तो इस प्रकार से ये जो खनिज सभ्यता है, यह हमारे लिए आज एक हमारा अंग बन गई है। खनिज की क्या विशेषताएं होती है? यदि हम खनिजों की विशेषताओं का अवलोकन करें तो खनिज का जो जमाव होता है, कोई खनिज, पृथ्वी बहुत बड़ी है, मैंने बताया कि बहुत सारे खनिज तत्वों से पृथ्वी का निर्माण हुआ है, लेकिन कोई विशेष प्रकार का खनिज विशिष्ट स्थिति में ही पाया जाता है, प्रत्येक खनिज सब जगह नहीं पाया जाता। तो ये इसकी पहले विशेषता हुई कि खनिज का जमाव जो होता है वह विशिष्ट प्रकार की स्थिति में या निश्चित जमाव होता है, इसका निश्चित क्षेत्र में जमाव होता है। दूसरी जो विशेषता है कि अधिकांश खनिज पृथ्वी के भूगर्भ में पाए जाते हैं, धरातल के ऊपर में नहीं है। ये सभी पृथ्वी के भूगर्भ में पाए जाने, पाए जाते हैं और जो उत्खनन के माध्यम से ये खनिज हमें निरंतर प्राप्त हो रहे हैं, उत्खनन की विधि में निरंतर विकास हो रहा है और उससे हम खनिजों के नए-नए रूपों को प्राप्त कर रहे हैं। तीसरी जो विशेषता है, खनिजों का भंडारण निश्चित है, किंतु ये सभी खनिज अनव्य है, इनका नवीनीकरण इतनी आसानी से नहीं होता। तो ये जो अनव्य खनिज है और इनका जो विस्तार हुआ है, यह अब पुनः होना संभव नहीं है।
खनिजों का बहुचक्रीय प्रयोग भी होता है, जैसे लोहा। आप लोहे की वस्तु को देखते हैं, कभी वो टूट जाती है, टूटने के बाद उसको गला करके फिर से उसके नई वस्तु बनाई जाती है। तो ये बार-बार ये प्रक्रियाएं संपन्न हो सकती है, तो इसे हम कहते हैं कि खनिजों का बहुचक्रीय प्रयोग होता है। उसके अलावा कई खनिज ऐसे होते हैं जो टिकाऊ होते हैं और एक बार उससे कोई वस्तु बन जाए तो वो लंबे समय तक चलते रहते हैं, तो ये उसकी टिकाऊ होने की विशेषता होती है। फिर वर्तमान में हम देख रहे हैं कि खनिज का उत्पादन इतना अधिक हो गया है कि इनकी खानें गहरी होती चली जा रही है और उसके परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है, खनिजों का उत्पादन अब दुरूह हो गया है, दुसह्य हो गया है। तो खनिजों के उत्पादन को जो है ये फिर से बढ़ाने के लिए हमें उसकी आवश्यकता अनुसार ही खनन करना होगा। यदि हम खोदते चले गए तो कई बार ऐसा होता है कि उनका उत्पादन बहुत महंगा पड़ जाता है। जितनी हमें आवश्यकता है हम उतना ही खनिज खोदें तो यह महत्वपूर्ण होगा। अगला जो है खनिज मांग पर आधारित होता है। बाजार में कितनी आवश्यकता है इस आधार पर खनिज का उत्पादन किया जाता है। कभी-कभी कुछ खनिज ऐसे होते हैं जो सामरिक महत्व के होते हैं और सामरिक महत्व के या कभी-कभी ऐसे होते हैं कि ये राष्ट्रीय महत्व के होते हैं और तब इनका उत्पादन चाहे कितना भी महंगा हो यह उत्पादन किया ही जाता है। जैसे कि यूरेनियम, ये सामरिक महत्व का खनिज है, या सोना, गोल्ड, ये क्या है, राष्ट्रीय महत्व का खनिज है, क्योंकि ये हमारे आर्थिक स्थिति को मजबूत बना रहा है। तो ऐसे खनिजों का उत्पादन अवश्यंभावी हो जाता है। तो इस प्रकार से ये खनिजों की कुछ विशेषताएं हैं और इन विशेषताओं के आधार पर हम खनिज का अध्ययन करते हैं, उसका विश्लेषण करते हैं। बच्चों, आप जानते हैं कि खनिज के उत्खनन के दो प्रकार के कारक हैं। एक तो भौतिक कारक, भौतिक कारक क्या है? जिसमें खनिज की गुणवत्ता, खनिज का भंडारण कितना हुआ है, कहाँ पर यह खनिज पाया जा रहा है, फिर खनिज की संचित राशि कितनी है, इसके अलावा निक्षेप का स्वरूप कैसा है, ये सभी उस खनिज का मूल्य कितना है, खनिज से हमें कितनी संपन्नता प्राप्त होगी, या फिर खनिज जो है यह बाजार के कितने निकट है, उसकी मांग कैसी है, ये जो महत्वपूर्ण कारक है ये खनिजों के भौतिक गुणों को बताते हैं। लेकिन खनिजों के उत्पादन का जो मानवीय कारक है, मानवीय कारक में मानव का जीवन स्तर कैसे ऊपर उठ रहा है, मानव ने कितनी सभ्यता हासिल की है, मानव के अर्थतंत्र का स्वरूप कैसा है, या फिर कितना प्राविधिक विकास हमारा हो चुका है, कितनी टेक्नोलॉजी में हम आगे बढ़ चुके हैं, हमारा सामाजिक राजनैतिक उत्थान कितना हुआ है, हमारा राजनीतिक संगठन कैसा है, ये सभी बातें मानवीय तत्व है जो कि खनिज के उत्पादन को प्रभावित करती है। तो इस प्रकार से खनिज के उत्पादन तब ही संभव है जब ये भौतिक और मानवीय तत्व ये दोनों मिल करके खनिज के उत्पादन की मात्रा को बताते हैं। खनिज की मांग कैसी है, यातायात पर खनिज का कितना प्रभाव पड़ रहा है, कितनी पूंजी लग रही, कितना श्रम लग रहा है, किसी क्षेत्र का आर्थिक विकास कितना हो रहा है और इसमें कौन-कौन सी सरकारी नीतियाँ लागू की जा रही है, ये सभी खनिज के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण तथ्य होते हैं। अब हम देखेंगे कि खनिजों का हम वर्गीकरण यदि करते हैं तो सामान्य रूप से वर्गीकरण जो है वो खनिजों के उपयोग के आधार पर किया जाता है और इस आधार पर खनिजों के दो प्रमुख वर्गीकरण किए गए हैं। पहला जो है यह है धात्विक खनिज, अर्थात जिसमें धातु मेटल मिलता हो, तो मेटालिक मिनरल्स ये जो होते हैं इसके अंतर्गत लोहा, तांबा, सीसा, जस्ता, एल्यूमिनियम, सोना, चांदी ये सब आते हैं। इसमें सोना, चांदी जैसे खनिज जो है ये बहुमूल्य खनिज है।
बाकी खनिज जो है वह सामान्य उपभोग के खनिज है। दूसरा जो खनिज है अधात्विक खनिज। अधात्विक खनिज जो धातु वाले नहीं लेकिन हमारे लिए खनिज है, जैसे इमारत बनाने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले खनिज पदार्थ। तो इमारत बनाने के लिए क्या-क्या उपयोग में लाते हैं हम? रेती, मिट्टी, गिट्टी, है ना, इन सब का उपयोग करते हैं। सीमेंट का उपयोग करते हैं जो चूना पत्थर से प्राप्त होता है। तो ऐसे विविध पदार्थ जो हैं, इसके अलावा कुछ ऐसे भी चीज़ होते हैं जैसे चूना पत्थर से सीमेंट बन रहा है, लेकिन जो चिकनी मिट्टी होती है उससे बर्तन बनाए जाते हैं या क्रॉकरी बनाई जाती है। वैसे ही जो बलुआ पत्थर होता है, सैंडस्टोन, इसकी रेत से कांच बनाया जाता है। तो ये सब क्या है? ये सब इमारती उपयोग के लिए ये हमारे सामने में आते हैं। तो ये सब खनिज इमारती खनिज होते हैं। दूसरा जो खनिज का प्रकार है ये है संसाधन, खनिज संसाधन, या इसको हम रसायन वाले खनिज संसाधन कह सकते हैं। तो प्रमुख रसायन कौन-कौन से हैं? जैसे गंधक है, अभ्रक है, जिप्सम, एस्बेस्टस, फिर उर्वरक है, बेराइट है, या फिर ग्रेफाइट है। तो ऐसे सोडा, शोरा, नमक, ये सभी रासायनिक खनिजों के अंतर्गत आते हैं। तीसरे प्रकार के जो खनिज है इन्हें हम कहते हैं रत्न खनिज, जो बहुत महंगे होते हैं। खनिज है लेकिन महंगे प्रकार के होते हैं। तो इसके अंतर्गत जैसे अभी बताया सोना चांदी है, या फिर हीरा, पन्ना, नीलम, ये विभिन्न प्रकार के गारमेंट होते हैं, या फिर जिप्सम है, जेडराइट है, क्वार्टाइ क्वार्ट्ज है। ये सभी जो खनिज होते हैं, ये खनिज कभी-कभी उद्योग में कुछ मिलाने के लिए भी काम में आता है और ये बहुमूल्य खनिजों के अंतर्गत गिने जाते हैं। कुछ खनिज ईंधन खनिज होते हैं। ईंधन जैसे कोयला, जैसे पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस है ना, इसके अलावा यूरेनियम या थोरियम, ये ईंधन के रूप में कार्य में या उपयोग में लाए जाते हैं। इसे हम ईंधन खनिज कहते हैं। तो ये जो प्रमुख खनिज है, इन खनिजों की उपयोगिता क्या होगी, इनको कितना उपयोग में लाना चाहिए, यह सब हमारी जो कार्य प्रणाली है इसमें अब हमें सुधार करने की आवश्यकता है। यद्यपि मैंने जैसे अभी बताया कि आज का युग खनिज की सभ्यता का युग है, किंतु मानव की बढ़ती जो आबादी है उस आबादी ने इन सभी खनिजों का बहुत तीव्रता से शोषण करना प्रारंभ कर दिया है और उसके फलस्वरूप क्या हो रहा है, खनिज निरंतर खोदे जा रहे हैं और एक समय ऐसा आ सकता है कि ये खनिज पूरी तरीके से समाप्त हो जाएंगे। तो हमें इन खनिजों को समाप्त नहीं होने देना है, बल्कि भावी पीढ़ी के लिए हमें बचा के भी रखने की आवश्यकता है। और इसके लिए सतत विकास या संविकास हम जिसे कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये हम, ये हमारी प्राथमिकता होगी, क्योंकि भविष्य की जो आने वाली पीढ़ी है उनके लिए जब हम खनिज को संजो के रखें तो वह उस खनिज के जो उपयोगिता है उसको वह जान सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। तो आज हमारी जो प्रमुख आवश्यकता है वह है हम इन खनिजों को बर्बाद होने से, निरंतर खोदने से, इनकी खुदाई करने पर रोक लगाए। खुदाई करने की जो प्रणाली है इसको हम सुधारने का प्रयास करें। ऐसी खाने जो अनार्थिक है, जो काफ़ी गहराई पर जाने पर खोदी जा रही और पदार्थ निकाले जा रहे हैं, तो इससे ये खाने अधिक खर्चीली हो गई है, तो ऐसे खानों पर रोक लगाए। बल्कि हम क्या करें, इन खनिजों के जो वैकल्पिक स्रोत हैं उन स्रोतों का पता लगाएं और उन स्रोतों से हम खनिजों को प्राप्त करके वैकल्पिक व्यवस्था के माध्यम से हम कुछ नीतियों को बना सकते हैं, क्योंकि ये सभी जो खनिज है ये नव्य नहीं है, ये अनव्य खनिज है। तो वैकल्पिक व्यवस्था जो कि नव नव्य हो सकती है और इसके आधार पर हम खनिजों का विकास कर सकते हैं।